तो वहीं पानीपत में भी सर्दी से बचने के लिए बस स्टैंड के आसपास रैन बसेरे तो बनाए गए, लेकिन आने जाने वाले यात्री ताकि यहाँ पर रुक सके, विश्राम कर सकें, क्योंकि कड़ाके की ठंड हो रही है और ऐसे में वहाँ रैन बसेरा जरूर है। लेकिन Haryana News की टीम जब रैन बसेरों का जायजा लेने के लिए पहुंची तो प्रशासन के बड़े दावे यहां पर फेल होते हुए नजर आए। इन रैन बसेरों में यात्रियों को रात्रि में ठंड से बचने के लिए कोई भी व्यवस्था यहां पर नहीं पाई गई और कड़ाके की ठंड में लोग फुटपाथ पर सोते हुए नजर आए।
जिसके नीचे ये सर्दी के अंदर जो है, तापमान की बात अगर मैं करूं तो नौ डिग्री सेल्सियस है, काफी ठंड हो रही है, हवाएं भी चल रही हैं। लेकिन आप ये मंजर भी देखिए कि खुले आसमान के नीचे, मैं कहूंगा नेशनल हाईवे है जिसके नीचे ये लोग जो हैं ये सो रहे हैं। आते जाते राहगीर जो हैं जो कंबल बांटते हैं वो इनके ऊपर कंबल डाल जाते हैं। लेकिन सबसे बड़ी विडंबना ये है कि देखिए रैन बसेरा होते हुए भी ये लोग जो हैं इतनी सर्दी के अंदर जो है बाहर सोने पर मजबूर हैं। आखिर ऐसी क्या मजबूरी है? वहीं हमारे साथ जो यहाँ पर चौकीदार हैं उनसे भी बात करते हैं। बाबू जी, पौने ग्यारह का टाइम हो चुका है, ये क्या ये लोग जो है
हाँ जी, ये जानते नहीं थी वहाँ इनके पैसे पूसे काट ले हैं या आपस में मारपीट होती है।
चोरी हो जाती है वहां पर?
हाँ, चोरी भी कर ले, नशेड़ी भी चले जाते हैं।
अच्छा, वहां पर हमने देखा ना तो लाइट है ना पानी है ना कुछ, तो ये कैसे इस तरीके से सर्दी में, इतनी सर्दी है,
हाँ, बस इनका एक दिन का काम थोड़ा है, मैं तीन साल हो गए देख करना रहना, यहीं सोते हैं, आज यहीं सोते हैं।
ये ये ऐसे ही बहुत से लोग ऐसे भी हो जाते हैं। हमने सर्दी में दुर्घटनाएं भी देखी हैं, बीमार हो गए कुछ।
नहीं, वो तो ऐसी तो कोई बात नहीं है, क्यों ट्रैफिक ऊपर को जावा, जानते नहीं है, इनकी मर्जी है तो।
तो रैन बसेरा में क्यों नहीं जाते? चोरी वगैरह या मार।
हाँ, बस ऐसा ही है।
क्या नाम है आपका?
राजेंद्र।
देखिए राजेंद्र जी थे और Haryana News आपको ये स्पष्ट कर दे कि जो प्रशासन के दावे हैं वो दावे अपने कितने मायने रखते हैं वो दावे। लेकिन दूसरी तरफ तस्वीर ये है कि ये जो लोग हैं, आप देखिए इस चीज को समझिए कि ये जो लोग हैं किस तरीके से ठंड में, मैं कहूंगा देखिए ये जमीन है, कोई बिस्तर नहीं है, किसी प्रकार की कोई भी कुछ नहीं है, नीचे लेटे हुए हैं और जो है लेटते हुए अपना टाइम पास कर रहे हैं। इनसे बात भी करेंगे। क्या नाम है आपका?
राम बहादुर, राम बहादुर।
क्या नाम है? राम बहादुर। राम बहादुर, आप रैन बसेरा में क्यों नहीं जाते? वहां पर आप खुले आसमान के नीचे पड़े हुए हैं,
अरे क्या करें फिर, आपने मजदूरी है, करना पड़ता है, क्या करें।
क्या चोरी चारी हो जाती है वहां पे?
हाँ पता नहीं, हम तो जाते नहीं उधर, हम तो यहीं रहते हैं बस।
मारपीट भी करा वहाँ पर, कोई दारू पी कर चलेगा वो दस आना परेशान करेगा।
मारपीट करते हैं?
हाँ कोई दारू दूरू पीते हैं, लड़ाई झगड़ा कर लेते हैं, फिर हम पीते भी नहीं, जाते भी नहीं वहाँ।
अच्छा, आप लोग दारू नहीं पीते आराम से यहीं पे, तो वहां पे झगड़े की वजह से वहां नहीं जाते।
वहाँ नहीं जाते हम, लड़ाई झगड़े से हम दूर रहते हैं बहुत ही।
तो इस इतनी ठंड में, कपकपाती ठंड है, कैसे आप गुजारा कर रहे हैं?
और क्या करें, मजबूरी है, करना पड़ता है बाबू जी।
अगर रैन बसेरों की सुविधाएं ठीक हो जाएं तो आप लोग वहां पर चले जाएंगे, अगर चोरी ना हो, मार पिटाई ना हो, पानी की,
फिर जा सकते हैं, फिर फिर जा।
फिर जा सकते हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात यही है कि किस तरीके से जो है रैन बसेराओं को लेकर प्रशासन जो है मूकदर्शक बना हुआ है और यही कारण है कि गरीब तबके का जो मजदूर है वो खुले आसमान के नीचे सोने पर मजबूर है। जितेंद्र शर्मा।